हेलो गाइज वेल्कम टू ब्रेइटर्स मेरा नाम अर्त है और आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले तीन इंपोर्टेंट चीज फर्स्ट बीडबली के लिए वाईवा क्वेशिंस कौन से कौन से आपको पूछ सकते हैं जो प्रोबैबल वाईवा क्वेशिंस है वो से कि तरिक साब माक्स लाग सकते हो वो टेकनिक मैं थर्ड पार्ट अप दी वीडियो में डिसक्स का ओके तो विडाउट वेश्टिंग मच ओफ यर टाइम लेट स्टार्ट विडियो तो पहले देखते हैं 15 ऐसे इंपोर्टेंट कंसेप्स जो आपको बीडबली में पूछ सक प्र दो सेकंड क्केशन है वहा है तो मेजर आउट्पुट वॉल्टेज अक्रोश लोड रेजिस्टर करें थू लोड रेजिस्टर अन् वेरिफाइदा रिजल्स उसेंग मेश ऑन नोडल अनलिसिस्ट तो यह एक इंपोर्टेंट कंसेप्ट है तो मेश और नोडल अनलिसि हुआ है, verification of superposition theorem, आपको यह theorem अच्छे से समझ रहे है, फिर fourth है Thevenin's theorem, इसके पर आ सकता है फिर fifth, Norton's theorem तो यह concept के उपर आपका आ सकता है फिर आपका sixth question हुआ है maximum power transfer theorem, okay इसके पर भी आ सकता है, तो यह सब theorems के अंदर, theorem समझ लो और थोड़े equations रहे हैं, वो भी अच्छे तरीक से समझ लोगा अब बढ़ता है, seventh question के तरफ जो है, to find the resistance and inductance of a coil connected in series with a pure resistance using three volt meter method, okay, so आपको यह आ सकता है, फिर जो eighth question है वो है, find resistance and induction, inductation of coil connected in parallel with a pure resistor using three am meter method, okay, so आपको यह आ सकता है और इसके उपर रहना, थो है concepts जो कैसे होता है कैसे working होता है, वो identify कर लो बाकी साब आप वाइबा में cover कर लो okay, फिर जो ninth question हो है to find resonance condition in RLC series resonance circuit, okay फिर जो next type का question है, 10th वाला हो है, resonance condition in parallel resonance circuit, same चीज़ का parallel वाला भी पूछ सकता है फिर 11th question हो है, to measure relationship between phase and line currents and voltage in three phase system, जो star और delta method है, उसके बारे मैं पूछ सकता है फिर 12th question हो है to measure power and phase in three phase system by two watt meter method, so यह अपका 12th question हो गया, फिर 13th question जा सकता है, वो है to find the equivalent circuit parameters by conducting OC and SC test on single phase transformer, सबको यह सकता है फिर 12th question, sorry, जो 14th question हो है, to demonstrate circuit out section of DC machine, और जो आपका last question, probable question जो आपको आ सकता हो है to demonstrate cut-off section for a single phase transformation ओके, सो यह तो थे थोड़े important concepts जिसके उपर आपको वाईवा question आ सकता है ओके, सो अगर आपको अपको अपतक ये वीडियो पसंद आ रहे हैं, तो प्लीज एक लाइक करता हो, और चानल को सब्सक्राइब करता हो, क्योंकि हम लोग आगे दूसरे subject के related, important, आपके end, sim के related, job के लिए related, placements के related, वीडियो लाते रहे तो आपको उसके भी notification आ जाईए, ओके, अब बढ़ता है second part of the video के तरह, जिसके अंदर तुम ये वाइवा केशन के answers कहां से डून सकते हैं, okay, so इसके लिए, आपके पास दो option है first, description के अंदर मैंने एक link दी है brain heaters library की, जिसके अंदर हम लोग ने बहुत सारे reference books डाल के रखे है, so आप जाके उदर reference books से ये concepts बढ़ सकते हो और इसके related, एक answer आप बना के वाइवा में बोल सकते हो, so आपको ये concepts दोना है और second तरीका ये है कि brain heaters notes, so brain heaters notes के अंदर हम लोग ने reference books से ही लेके ऐसे answers बना दिये, ये concept के related तो आप उदर जाके directly वो question के साथ जो answer है वो एक बार, दो-तीन बार पढ़ लो और वो ही आप वाइवा में बता सकते हो आपके life बहुत जादा easy हो जाही तो ये था second method ये था second part होती वीडियो जहां पर आपको मैंने बता है कि आप ये answers कैसे डून सकते हो, okay अब third part के तरफ बढ़ते है जो एक generic approach रहेगा जो आपको कोई भी वाइवा questions लेख जरूर नहीं है कि ये ही eight वाइवा questions आएगे इसके अलावा दूसरे वाइवा questions भी आ सकते है तो जो next step है वो आपको बताएगा कि आप कोई भी वाइवा कैसे crack कर सकते हो तो specifically ये एक subject के related नहीं है ये generic, okay So discuss करते है वो approach in the next part So अगर तुम्हें वाइवा questions या फिर वाइवाज आपके crack करने तो एक चीज तुम्हें समझ के रखनी है कि वाइवाज हमेशा तुम्हारे practical के अंदर जो concepts होते है उसके related जादा time पूछे जाते है Okay, so ऐसा नहीं होता कि practicals के detail के अंदर जाता पूछते है वो लोग वो practical का जो concept होता है उसके related पूछते है Okay, so आपका first step होगा identify all the important concepts in a particular subject Okay, so ये identify करने के लिए आपके पास तीन different methods है So आपको क्या करने, आपको syllabus के through जाना है सब important concepts जो है वो एक-एक करका identify करने और वो concepts को समझना है So अगर अपने सब concepts समझ लिए तो आपकी life बहुत जादा easy हो जाएगी वाईवा के अंदर और आप definitely हर question का answer crack कर सकते हो क्योंकि वाईवा के अंदर they don't expect कि आप एकदम professional way में एकदम detailed में जैसे आप question answer लिखते हो वैसे बता उन्हें सिफ ये चेक करना रहता है कि आपको वो चीज की knowledge है की नहीं तो सबसे पहला step हो गया identify the concepts and then learn the concepts on your own तो ये एक first method होगी जो आपको करनी है in order to crack your वाईवा आपके लिए सब इंपोर्टेंट कंसेप्स इन पर्टिकुलर सब्चेक्ट आइडेंटिफाई करेकर रखें आपको कहता है सिर्फ ब्रेंटेंट क्वेश्चन बैंक पर जानी है जितने भी हम लोग में कंसेप्स उदर दिये सिर्फ उतने ही कंसेप्स पढ़ने है उसको देखना है और इसके सेल्यूशन हम लोग ने बी एच नोट्स के अंदर इंक्लूड किया आप उदर जाके सीधा सेल्यूशन पढ़ लोगे तो आपके पूरी वाईवा की प्रिपरेशन भी हो जाएगी अलोंग विद आपके एंड सेम की भी प्रिपरेशन थोड़ी बात होई जाएगी उतर से तो ये तो था थर्ड तरीका कि आप कोई भी वाईवा एग्जाम कैसे क्राइक कर सकते हो और एक इंपोर्टन चीज जो मैं आपको हाईवी रेकेमेंड करूंगा वो है अब Brain Eaters WhatsApp Community जोइंग कर लो जिसके अंदर 30 से लेके 40,000 प्लस एंजिनियरिंग स्टूडेंट्स है जो रेगुलर बेसिस पर डिसकेशन करते हैं स्टडी माट्रियल शेर होते हैं इंपोर्टन करिया टिप्स बगरा मिलती है हमारे WhatsApp Community के भी लिंक दिस्क्रिप्शन के अंदर है आप वो क्लिक करके हमारी WhatsApp Community में भी जॉइंग कर लो आपको यह वीडियो पसंद आई हो आपको हेल्प किया हो अगर आपको यह वीडियो हेल्प किये तो प्लीज एक लाइक कर दो और चानल को सब्सक्राइब कर दो और मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताओ कि आपको नेक्ट वीडियो कौनसे चीज़ों के रेलेटेड चीह है सो दार हम लोग उसके रेलेटेड भी वीडियो बनाते रहें ओके तो तिल देन टेक केर सब लिंक्स मेंने दिस्क्रिप्शन के अंदर डालेगे